नमस्कार आप देख रहें इस्टेंडेस काई मीडिया समाचार बुलिटिन के साथ मैं जितेंद्र जियोती पीस हजारी कोट में वकीलो द्वारा नौर्थीष्ट परतिनिद्यों पर हमले की आपराधिक अमाना की कारिवाई दिल्ली उच्छ न्याले में शुरू हो गई है ये याचिका ली मारली नोशी के द्वारा दायर की गई है आपको बता दे कि जब माई में वकील ली मारली नोशी एक छेड़चार की विक्टिम का प्रती निदित्व करने कोट गई थी तभी बाकी नोर्थी स्टूडन रिप्रेजेंटेटिव के साथ साथ उन पर भी हमला किया गया था यह याचिका बकील आजाद चंदर प्रकाश गौतम और बरुन कुमार जैन के खिलाफ है इस पूरे मामले पर बकील पॉल रोए पासके ने इस्टन स्काई मीडिया से कई बाते साजह की कि भी है लाग अरुट जए जारु देलीड़ और अरुट लाडन अपरेंवे लिए लाग, जए लुटन आपकर्णानगा अवड़े लिए ठे में कोड़ लुटली लुटली अजीटाना रुट लुटा अवा जोनीटा सिस्टूंगा की अजीट हैं अड़ पारेंगा बुद्वार को दिल्ली हाई कोट में हुई नीडो तान्या केस पर सुनवाई होनी थी लेकिन किसी कारण वश सुनवाई टाल दी गई अब अगली सुनवाई 16 जुलाई को होगी ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि 16 जुलाई को दो मामलों पर एक साथ सुनवाई की जाएगी जिन में से एक नीडो तान्या का केस है और दूसरा केस है तीस हजारी कोट में वकीलों द्वारन नौर तीस प्रतिनिद्यों पर हमला इन दोनों ही मामलों पर 16 जुलाई को साथ में सुनवाई हो सकती है करNoण कि सुनवार त्वार में तरूसरा कि सथोरा क Vergleich का यही किसा स्थेख कर zona नीडो। तान्या तरूसरार nä46 तरूसरा छेट लिए तेंग्तर सक्षिंस्ट तान्या का टान्या तरूसरा का स्राम समयर्ध परजेक्ट नाप्टनी तुथानिया केस वस राज़ देली हाइए कॉर्ट देली एकॉर्ट, विस रहें जना पर देजिए पर देज़ इस पर देश्टी पर शेंसरे मेडिये के मुख्य मंथरी नावाम्तु की दिल्ली अस्थित अभावन में मिले केंदरिय अउड जा मंतरी केंद्री उर्जा मंत्री ने नाबम तुकी को आने वाले पांस साल में फून से योग देने का भरोसा दिया और राज्जे में हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के सफल संचालन की बात कही वहीं नाबम तुकी ने भी पूरी तरह से केंद्र सरकार पर भरोसा जताया गौरत अरुनाचल का हाईवे प्रोजेक्ट के लिए जो प्रोजेक्ट अभी जो एफ्रूब हो चुका है उसको तेजी से आगे ले जाने के लिए और कोई नया प्रोजेक्ट है जहां जहां जुरूरी है अज़ोग और प्रोजेक्ट के लिए दिश्टी कनेक्टिविटी के लिए इन बॉर्टर इराइस में रोड के लिए सारे मंग हमने रखा है तो क्या उनके तरफ कोई आस्वासन में था मिला तर ज्यूरूत है पुरा करेंगे जो रोड कानेक्शन जहां भी जूरूत है वो पुरा करेगा और PMG स्वाई में भी जो बीच नियूम का नों जो बदलना है तो बॉर्डर एरिया के लिए, हीली स्टेट्स के लिए बदल के हम लोग बना के देंगे। हमने पनेशल मदद के लिए तो मंगा है जो इंपरसर डवलोमेंट में जो पी-एम पेकेज में जहां जहां परगेस हो रहा है वहां में ज़्यादा पैसा देना चाहिए और इस हाइडरो पार परजेक्स में जो इकूटी स्टेट गोर्मेंट से देना है उसमें हमको मदद करन हाल के दिनों में चीन ने अपने नक्षे में अरुनाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्से को दिखा कर भारत को धमकाने की कोसिस की थी वहीं ये स्टेपल भी जाके मुद्दे पर चीन का रूख पुराना बाला रहा दिल्ली के जंतर मंतर पर बुदवार को अरुनाचल एस्ट्वियन युमियन दिल्ली ने चीन के खिलाप धर्णा पर्दोशन किया और चीन के खिलाफ नारे लगा करिया बता दिया कि अरुनाचल प्रदेश कल भी भारत का हिश्या था है और रहेंगा आसुत की सन्नी ने बताया कि चीन का वेभार हमेशा सिसी तरह का रहा और वारुनाचल प्रदेश को हर अपने की साजी से रस्ते रहा वही सन्नी ने बारत सरकार से स्टेपल विजार नक्षे वाले हालिये के खटना पर अभी लंब कदम उठाने के मांगी अरुनाचल के सांसद निनाउंग इरिंग ने पर्देशन कारियों को संबोधित करते हुए कहा कि चीन अपनी पुरानी हरकत से अभी तक बाज नहीं आ रहा है धर्ना पर्देशन में अजारों छात्रों ने हिस्सा लिया आए देखते हैं इस्टानेस का मीडिया की विशेश पेशकास हम हिंदुस्तानी हैं दीखें हमें खेद है कि इस बार हमारे जो महामहीम राश्रपती जी जब वो दोड़े पे गए थे चीन में अभी जस्थाली में और वहामें उन्होंने एक रिष्टे का एक अच्छा संब्द रखने का उन्होंने एक नियोता चीनने भी दिया और हम भी उसको स्विकार करते हैं भारत सरकार लेकिन इससे यह नहीं मतलब होता है कि जब भी यहां से कोई व्याइपी जाता है चाहे वो हमारा देश का कोई प्रतिनित करता है वहां जाके उसी समय में यह सम नोटंकी करते हैं चाहे गुस्पेटिया का हो चाहे हो हमारा जो नक्षा वाला बात होता है वो उसी सम्माई करते हैं जब हमारा यहां से कोई विशेश अतिती हो जाते हैं तो इसलिए हमको बहुत दुख लग रहा है कि अभी हमारा महामहीम हो गए हुए और आज हमको यह एक नौबत आ रहा है कि आप चीन का जो अभी जो जिस मैप में हो दिखा रहे हैं जिससे हमारे बच्चे सब बहुत नाराज हैं सिर्फ यहां नहीं बलकि सारा अरुनाचल में और जितने भी उत्तरपूर्व के जितने भी लोग हैं वो जो हमारे अन्य जो शेहरों में भी इसका वो प्रदर्शन कर रहे हैं वो दुख जता रहे हैं कि यह एक समस्या एक खड़ा कर दिया हमारे बेच जो हम अच्छे रिष्टे के लिए हम कोशिश कर रहे हैं अरुनाचल इंडिया का ही एक पाड़ एक भाग है यह इंडिया से अलग नहीं है पर अभी रिसेंटली चाइनीज मिनिस्टर्स आके विजिट करके गए हैं वो हमें हमारे स्टेट में यही प्रॉब्लम रहा है कि बाउंडरी इश्यूस हमेशा रहा है तो हमारा एक यह इश्यू है कि स्टेपल वीजा का इश्यू हो वो आते हैं अगर हमें चाइना जाना होता है अगर मानली जमुएन कश्मीर के किसी लड़के को भी अगर जाना पड़ता है तो वो हमें एक पासपोर्ट में वीजा स्टेपल करके देते हैं जो जब हम चाइना घूम के रहा हैं तो वो वो पेपर को हटा देते हैं फिर चाइनीज एमबसी से ही इश्यू होता है और वो वैलिड नहीं होता अलग कंट्रीज में असम में बंगलादेश्यों को वीजा देने समंदी भारा सरकार की नई पेश्कस का असम सरकार ने पहले विरूद किया अब असम से भाजपा के सभी नमीरवाची सांसद और केंदरिया मंतरी सरवानन सोरवाल ने बुद्वार को सुस्मा सुराज से की मुलाकात मुलाकात में इस बात पर चर्चा की गई कि असम में बंगलादेश से आ रहे शरनार्थी का मुद्दा काफी गंबीर है और इस पर उचित निर्ने लिया जाए गौरतलब है कि पिछले दिनों विदेश मंतराले ने ग्रह मंतराले से पेशकश की थी कि 18 साल से कम उम्र और 65 साल से अधिक आयू वालों को असानी से वीजा दिया जाए लेकिन ग्रह मंतराले ने इसे सीरे से नकार दिया था सुश्मा स्वराज ने सांसर सदस्यों को भरोसा दिलाया कि जो भी उचित फैसला होगा वो सबसे राय मश्वरा करके लिया जाएगा मसलन एक और अरुनाचल प्रदेश में चीन का हस्त शेप और असम में बांगला देशियों की गुस्पेट की समस्या नई सरकार के लिए एक चुनोती है इसमें कोई दोराई नहीं है बुद्वार को भाजपा के मानवादिकार प्रकोष्ट ने डॉक्टर स्यमा प्रसाद मुखर जी और मानवादिकार विसाय पर राष्ट्य संगोष्ठी की संगोष्टी के बादशी अगरवाल ने इस्चन सकाई मीडिया जरूबरू होते हुए कहा कि पुर्वोत्तर राज्य सहित देश के विबिन राज्यों में मानव जाती के खिलाप हो रहे हिंसा, अत्याचार और अन्याय के खिलाप हम कल भी संगर्श करते रहे हैं और आज भी कर रहे हैं वहीं सुदीर अगरवाल ने कहा कि आने वाले दिनों में भाज्यों मानव अधिकार प्रिकोष्ट कई योजनों के साथ लोगों के बीच जाएगी यह एक पूरे देश के प्रतिनी द्वारा तुकि जो काम उनको 23 जून से लेकर 30 जून तक दिया गया था श्राम्परशाद मुकरजी जी का जो बलिदान दिवेस्ट मनाते हैं 23 जून को मनाते हैं उस दिन ग्लड डॉनिशन कैंप से लगते हैं और श्राम्परशाद मुकरजी की बल्दान के बारे में गोस्किया होती हैं और उससे 6 जून को उनका जनम दिन है तो हमने 23 जून से लेके 30 जून तक का एक एक यह कारकम प्रे देश में हमारे जो भी सेरी लगते ऊंके द्वारा की लौकरम करे। थे अँए आज यह ब ओड़ी की सिस अपरे नेता थे कंप मंतरी को बिसे कार्यक्रम और किरन वीजु जी जो भारत सरकार में गरह राज मंत्री हैं का वक्तवा, उन्होंने गीता का इसमें कर्तव्य के साथ में महानुवादिकार को जोड़ा और शाम जाजु जी जो रास्टिये मंत्री हैं, आर्थिजन्ता पार्टी के वनका वक्तव हुआ हमारे राष्टिय महामत्री संक्तम माने रामलाल जी ने हमें सुजाया और हमारे कारेको साहरा विशे उसमें हमारे भार्जनता पार्टी के राष्टिय उपादेक्ष मुक्तार अरभा शिनक्वी राए हमारे दूसरे मंतरी परकाज जावड़ेगर जी उनका उद्गोधन हमारे जो डेलिगेट साय थे पुर्य देश से उन्होंने उनको मापशन दिया और इसमें जो बड़ी बात थी एक जो समा सेवी चिमतर विचारत इंदरेश कुमार जी इंदरेश कुमार जी जो संगसे हैं संग पिरचारत हैं अरुनाचल प्रदेश के इटानगर के सरकारी स्कूलों में चात्रों ने कक्छाओं में जाने से इनकार कर दिया है इसकूल में सिक्षाक अधिकार अधिनियम लागू नहीं होने की बज़ों से चात्र कर रहे हैं इसकूल का बहिसकार अरुनाचल प्रदेश आबो तानी क्लांस यूथ और्गनाइजेशन, और अरुनाचल प्रदेश यूथ फोरम और सिटी शात्र संग ने स्कूलों में शिक्षा का अधिकार अधिनियम नहीं लागू होने का हवाला देते हुए भहिशकार का आयोजन किया आबो तानी क्लांस यूद और्गनाइजेशन के अधियक्ष कीपा कामे ने यह आरोप लगाया कि सरकारी स्कूल अधिनियम के निरदेशों के खिलाफ जाकर छात्रों से स्कूल प्रवेश शुल्क ले रहे हैं और्गनाइजेशन ने ये आगरह किया कि जल से जल स्कूलों में मिड़े मील, किताबों और स्कूल वर्दी के निशुलक वितरन पर सुधार किये जाएं। साथ ये मांग भी की गई कि स्कूलों में स्टाफ की परियाप्त न्युक्ति की जाएं। आज हम लोग फुरा के पिदल कंप्लेस का प्रिजना गर्में इसकूल को हम लोग बॉइकाउट किया हैं। तो हम लोग माना ये इसमें ये फाइप पॉइंट चार्टर व डिमांड हम लोग और दी ये अमारे एडूकेशन में श्रक को सामिट किया हैं। तो इच और एवरी स्टुदें आफ दी इसकूल में एक प्योन चोकीदर भी नहीं है। वहां में आपका इसकूल टीचर ही बेल मारना पड़ता है। पराना भी वह इसकूल टीचर ही करना पड़ता है। 600 स्टुदेंस की अबादी वाले इस गवर्मेंट सेकेंटी स्कूल चिंपू की दुविदा ये है कि यहां चाहते हुए भी राइट टू एडूकेशन का एक्ट यहां पर लागू नहीं किया जा सकता। लेकर्स गवर्मेंट की तरफ से इनफ फंडिंग नहीं मिलती है। यहां पर चोटे से चोटे जो बेसिक रिक्वार्मेंट सीट्स को लेके किताबे को लेके सारा बच्चों की फीस से होता है जबकि आगर हम नियम के हिसाब से जाए तो उनसे फीस लेना नहीं चाहिए वान जस्ट बिकोज गवर्मेंट के तरफ से प्रोपर फंडिंग नहीं है तो अब इसकी उपर में गवर्मेंट कितनी जल्दी कोई कदम उताती है यह देखना होगा। कैमरा परसन हितियस मोरां के साथ में कारपरिश सी रिपोर्टिंग फो इस्टन स्काइ मीडिया अरुनाचल अरुनाचल प्रदेश के जीरों में मनाय जा रहा है अपातानी जन जाती का त्योहार ड्री फेस्टिवल बेहदी हरसो लास के साथ मनाय जाता है यह द्री फेस्टिवल में पारंप्रिक उत्साहतों देखा ही गया साथ ही आदुनिकता का एक रंग भी सौंदर्य के लिए केंद्री जी फेस्टिवल समीती द्वारा चुना गया है इस अफसर पर स्थानिय विदायक तागेताकी ने एक आजियो एल्बम पुन्योग पोरो लॉंच की और एल्बम के गायक को सम्मानित भी किया देश की राज़ानी दिल्ली में मानसून ने दिदस तक मौसम हुआ खुश गबार तपती धूप में आम आदमी को दिल्ली में पूरी तरह से रहत मिली लगातार आधे घंडे तक जम कर बारिश हुई से तापमान में काफी गिरावट देखी गई सड़क पर लोगों ने बारिश का काफी लुट्व उठाया दिल्ली के कई इलाकों और एंसियार के कई छेत्रों में अच्छी बारिश हुई इस से लोगों को गर्मी से राहत मिली मौसम विभाग ने जानकारी दी थी कि दिल्ली में मौनसून एक दो दिनों में पहुँच जाएगा दिल्ली में मौनसून के पहुचने में पहले ही तीन दिन की देरी हो चुकी है पहले इसे 29 जून को पहुचने की भविश्यमानी की गई थी वही देश की आर्थिक राज़ानी मौनसून में भी शुरू ही मौनसून की पहली बारिश पहले दिया सुकून फिर बनी परिशानी का सबब मुंबई में मौनसून की पहली बारिश शुरुवाती सुकून के बाद परिशान करने वाली साबित हुई गर्मी की तपिस से परिशान मुंबई वासियों को बुद्वार सुबह से बारिश की फुहारों ने भिगोना शुरू कर दिया लेकिन जैसे जैसे दिन चड़ा प्रशासन की तैयारियों की पोल खुलती चली गई ट्रेन से लेकर सड़क तक लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ा अंधेरी, बांधरा, खार, घाटकों पर सहीत कई इलाकों में बारिश का पानी भर गया जिससे लोगों को आवजाही में परिशानी होने लगी वहीं बारिश के कारण मुंबई की लाइफ लाइफ लाइन कही जाने वाली लोकल ट्रेनों के संचालन में पहले तो देरी हुई लेकिन बाद में सेंट्रल लाइन पर सी एसटी के लिए परिशानल तक को रोपना पड़ गया सुननदा पुषकर की मौत के मामले में एक नया मोर सामने आया है सुननदा के पती और पूर्व केंद्री मंत्री शशी थरूर ने चुपिसाद रखी है सुननदा का पोस्ट माटम करने वाले डॉक्टरों की टीम की अगुवाई करने वाले सुधीर गुप्ता ने आरोप लगाया है कि उन पर पोस्ट माटम रिपोर्ट बदलने के लिए दबाव डाला गया था बता दें कि इस साल 17 जनवरी को सुननदा का शव एक 5 सितारा होटल के कमरे से बरामत किया गया था मामले के तूल पकड़ने के बाद स्वास्थे मंत्री हर्श्वदन ने मामले में एम्स डारेक्टर से जानकारी मांगी है अमेरिका की ओर से भारते जनता पार्टी की जासुसी के संसनी खेज खुलासे को लेकर मोधी सरकार ने दिखाई के स्क्टी केंदर ने मामले पर अमेरिकी राज़ूत को तलब किया अमेरिकी खुफिया एजनसी एन एस ए के साथ काम कर चुके एड़बर्ड स्नोडेन ने खुलासा किया है कि अमेरिकी सरकार ने 2010 में बीजे पी की जासुसी करने का अधिकार दिया था अमेरिकी खुफिय अजन्सी की तरफ से बीजेपी की जासूसी को गंभीरता से लेते हुए पाटी ने सरकार से इस मुद्दे को अमेरिका के सामने उठाने की मांग की है बीजेपी नेता राजीप प्रताप रूडी के मताबिक स्नोडेन के आरोप की पुष्टी की जरूरत है और अगर इन में सच्चाई है तो ग्रह मंत्राले को अमेरिका सरकार के सामने ये मुद्दा उठाना चाहिए घरेलू बाजार में आपूर्ती बढ़ाने के लिए सरकार ने प्याज का नियूंतम निर्यात मुल्य बढ़ाने का फैसला किया है इस फैसले के बाद अब निर्यात किये जाने वाले प्यास की कीमत 500 डॉलर प्रती मिट्रिक टन होगी पिछले महिने ही सरकार ने प्यास के निर्यात के लिए नियूनतम मूल्य 300 डॉलर प्रती मिट्रिक टन किया था लेकिन पिछले कुश दिनों से प्यास के दाम लगातार बढ़ने की वज़े से सरकार नियूनतम निर्यात मूलय बढ़ाने के लिए मजबूर हो गई है पिछले हफ्ते जो प्याज मंडी में 6-19 रुपे के बीच था वो अब 24 रुपे किलो तक में बिक रहा है भारत में इंटरनेट की स्पीड के मामले में चौकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है रिपोर्ट के मुताबिक एशिया में सबसिक कम इंटरनेट स्पीड है ये रिपोर्ट स्टेट ऑफ इंटरनेट रिपोर्ट जारी करने वाले नेटवर्ग अकामाई ने जारी की है भारत में इंटरनेट की स्पीड 1.7 MBPS है जो कि थाइलेंड, इंडोनेशिया, फिलिपिन्स और वियतनाम जैसे देशों से भी कम है इंटरनेट स्पीड के मामले में भारत कस्तान दुनिया में 118 नंबर पर है आज के समाचारंकों में फिलाल इतना ही, नमस्कार